Hello everyone, my name is Anuj Kumar. Welcome to my YouTube channel Instructor Anujgymnast Physical Education and Sports. आज का मेरा टॉपिक है Vitamins. Vitamin से जितने भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, मैं सारे क्वेश्चन इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं और आपको बताऊंगा कि आने वाले एग्जाम में किस किस टाइप से क्वेश्चन बन सकते हैं। चलते हैं और बात करते हैं। जैसे कि आपके सामने हम बात करते हैं मीनिंग ऑफ विटामिन। विटामिन का अर्थ क्या होता है, सबसे पहले क्वेश्चन पूछा जाता है आपके एग्जाम में। विटामिन जो है लैटिन भाषा का शब्द है। विटामिन दो शब्दों से मिलकर बना है, वाइटा प्लस एमाइन। वाइटा का अर्थ होता है वाइटल, एमाइन का अर्थ होता है अमीनो एसिड। क्वेश्चन पूछा जाता है कि विटामिन कितने शब्दों से मिलकर बना है? दो शब्दों से मिलकर बना है। वो कौन कौन से? Vita amine is equal to vitamin. और विटामिन किस भाषा का शब्द है? लैटिन भाषा का शब्द है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है आपके एग्जाम में, who is the father of vitamin. Vitamin के पिता या खोज किसने की, इस टाइप से क्वेश्चन पूछा जाएगा। कैसिमर फंक, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया हुआ है। नेक्स्ट हम बात करते हैं विटामिन के कौन कौन से ग्रुप हैं। चलते हैं। There are two group of vitamin. Vitamin के दो ग्रुप होते हैं, एक होता है फैट सॉल्यूबल, एक होता है water soluble. Fat soluble, water soluble. Fat soluble means vitamin A, D, E, K. Water soluble vitamin B complex and C. अब इन पर डिस्कस करेंगे इन, इनकी अगर deficiency होती है कौन कौन सी डिजीज होती है उनसे। मीन्स deficiency का मतलब होता है अगर विटामिन ए की कमी होती है आपकी बॉडी में तो कौन सा रोग होगा आपको। इन पर हम एक एक करके डिस्कस करने वाले हैं। चलते हैं, हम सबसे पहले बात करते हैं vitamin A. It was the first vitamin which was discovered in 1913 by M C Coulomb. Vitamin A की खोज 1913 में एम सी कूलम ने की थी। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है। अब हम बात करते हैं विटामिन ए की कमी होती है आपकी बॉडी में तो कौन सी बीमारी होती है। जैसे कि आपके सामने deficiency विटामिन ए, आपके सामने night blindness, conjunctival xerosis, Bitot spots, corneal xerosis. अगर आपकी बॉडी में विटामिन ए की कमी होती है तो आपको ये चार रोग हो जाएंगे। deficiency का मतलब होता है कमी, डिजीज का अर्थ होता है रोग। अब इन पर डिस्कस करेंगे कि नाइट ब्लाइंडनेस को कैसे पहचानें, कंजक्टिवल जीरोसिस को कैसे पहचानें, बाइटोट स्पॉट्स को कैसे पहचानें, कोर्नल जीरोसिस को कैसे पहचानें। चलते हैं।
नेक्स्ट है आपके सामने विटामिन डी। विटामिन डी की अगर कमी होती है तो कौन कौन से रोग होते हैं, चलते हैं। रिकेट्स, ऑस्टियोमलेशिया, ऑस्टियोपोरोसिस, मैं इन पर डिस्कस करूंगा। विटामिन ई पर डिस्कस करते हैं। विटामिन ई से अगर आपको कमी होती है तो इनफर्टिलिटी, इसको हम बोलते हैं बांझपन, और डीजनरेशन ऑफ मसल्स, इन पर डिस्कस करूंगा। इनकी पहचान कैसे करते हैं ये भी आपको बताने वाला हूं। नेक्स्ट बचा हमारा ए डी ई के। अब हम बात करते हैं विटामिन के। विटामिन के की अगर कमी होती है तो होता है ब्लड क्लोट्स, इस पर डिस्कस करूंगा। तो मैं यहाँ पर डिस्कस करने वाला हूँ only fat soluble, fat soluble. उसके बाद हम चलेंगे वाटर सॉल्युबल पर, चलते हैं बात करते हैं। सबसे पहले मैं डिस्कस करूंगा vitamin chemical name. Vitamin A जो है उसका केमिकल नेम है रेटिनॉल। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है, रेटिनॉल। विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है, कैल्सीफेरॉल। विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है, टोकोफेरॉल। विटामिन के का रासायनिक नाम क्या है, फेलोक्विनोन। ये इनके केमिकल नेम है, ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। ए डी ई के, ये फैट सॉल्युबल विटामिन, मैं आपको बार बार बता रहा हूँ फैट सॉल्युबल। आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि फैट सॉल्युबल विटामिन कौन सी है, ए डी ई के, उसमें एक वाटर सॉल्युबल विटामिन डाल देगा, आपसे पूछेगा कौन सी है या नहीं है, तो आपको सोच समझ के टिक करना है। अब हम डिस्कस करेंगे deficiency of vitamin A. Vitamin A की अगर कमी होती है आपकी बॉडी में तो कौन कौन से रोग होते हैं, मैं आपको विद पिक्चर बताने वाला हूं। चलते हैं। ये है, इसको हम बोलते हैं नाइट ब्लाइंडनेस, हिंदी में बोलते हैं रतौंधी रोग। आप देख सकते हैं इसकी आंखों को एक वाइट लेयर इसकी आंखों पर है, जैसे कि प्याज होता है उसके प्याज पर एक छिलका होता है, लेयर होती है, इसी टाइप का जो है इसकी आंख पर एक लेयर है। इससे क्या है, इसको दिखता नहीं है, तो इसको हम बोलते हैं नाइट ब्लाइंडनेस, हिंदी में बोलते हैं रतौंधी। ये आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट है आपके सामने, इसको हम बोलते हैं कंजक्टिवाइटिस जीरोसिस। अब इसकी पहचान कैसे करते हैं ये आप देख सकते हैं। ये जो हमारा व्हाइट वाला पोर्शन होता है ये पूरा रेड हो चुका है इसका, ये विटामिन ए की कमी से होता है, इसको बोलते हैं कंजक्टिवाइटिस जीरोसिस। नेक्स्ट है आपके सामने, इसको हम बोलते हैं बाइटॉट्स स्पॉट्स। ये किसी कमी से होता है, विटामिन ए की कमी से होता है। अगर विटामिन ए की deficiency होती है आपकी बॉडी में तो आपको वाइटॉट्स स्पॉट्स हो जाएगा। मीन्स जो वाइट वाला पोर्शन होता है आप देख सकते हैं इस पर वाइट स्पॉट्स आपको दिख रहा होगा। इस टाइप का जो स्पॉट्स है पूरी आंख पर फैल जाता है और इससे हमें देखने में प्रॉब्लम होती है। ये वाइटॉट्स स्पॉट्स है। आपसे क्वेश्चन पूछेगा वाइटॉट्स स्पॉट्स जो है बीमारी किस विटामिन की कमी से होती है, विटामिन ए। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं कोरोनल जीरोसिस। अब कोरोनल जीरोसिस की कैसे पहचान करते हैं, ये आप देख सकते हैं कि ये श्रिंक है, इसकी आंख पर झुर्रियाँ पड़ जाना, इसको हम बोलते हैं विटामिन ए की कमी से झुर्रियाँ पड़ जाती हैं। जो वाइट वाला पोर्शन होता है उस पर झुर्रियाँ पड़ जाती हैं, इससे से देखने में प्रॉब्लम होती है और भी बहुत सारी प्रॉब्लम क्रिएट होती चलती रहती हैं। नेक्स्ट है deficiency of vitamin D. Vitamin D की कमी से होने वाले रोग, जैसे कि मैंने आपको बताया था ऑस्टियोपोरोसिस, ऑस्टियोमलेशिया, रिकेट्स। तो हम डिस्कस करते हैं रिकेट्स। सबसे पहले हम बात करते हैं रिकेट्स। रिकेट क्वेश्चन पूछा जाता है, रिकेट्स जो बीमारी है किस विटामिन की कमी से होती है? Vitamin D. अब रिकेट्स की पहचान कैसे करते हैं? आपने देखा होगा नॉर्मल जो लेग होते हैं हमारे वो सीधे होते हैं, इसमें जो कर्व बन जाता है, इसमें जो कर्व बन जाता है तो ये विटामिन डी की कमी से बनता है। इस डिजीज को हम बोलते हैं रिकेट्स। हिंदी में आप बोल सकते हैं इसको सूखा रोग। नेक्स्ट है आपके सामने, इसको हम बोलते हैं ऑस्टियोपोरोसिस। ऑस्टियो का मतलब होता है हड्डी, पोरोसिस का मतलब होता है छिद्र। जैसे कि इस बोन को देख सकते हैं, इसमें मिनिमम छिद्र हैं और इसमें देख सकते हैं इसमें मैक्सिमम छिद्र हैं। मीन्स जो हड्डी है खोखली टाइप की हो जाना, कमजोर हो जाना, उसकी बोन डेंसिटी कम हो जाना। बोन डेंसिटी आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसमें बोन डेंसिटी कम होती है उस बीमारी को क्या बोलते हैं? ऑस्टियोपोरोसिस। और ये किसकी कमी से होती है? विटामिन डी कमी से। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है आपके सामने ऑस्टियोमलेशिया। ऑस्टियोमलेशिया किस विटामिन की कमी से होता है? विटामिन डी, ये भी आपको याद करना है। ऑस्टियोमलेशिया में क्या होता है? हड्डी के साथ साथ मसल्स भी डैमेज हो जाती है, आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने deficiency of vitamin, vitamin E की कमी अगर होती है आपकी बॉडी में तो कौन-कौन से रोग होते हैं? इसको हम बोलते हैं इनफर्टिलिटी, हिंदी में बोलते हैं बांझपन। बांझपन मीन्स सेक्सुअल डिजायर कम हो जाना, इसको हम बोलते हैं इनफर्टिलिटी। ये विटामिन ई की कमी से होता है। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं जिनके, अ, बेबी, जिन लेडी के बेबी का निर्माण नहीं होता है तो वो कई सारे कारण हो सकते हैं, उसमें मेल में भी प्रॉब्लम हो सकती है, फीमेल में भी प्रॉब्लम हो सकती है, तो हम उसको बोल सकते हैं इनफर्टिलिटी। और ये किसी कमी से होता है? विटामिन ई की कमी से होता है। जो स्पर्म का जो फॉर्मेशन होता है वो कमज़ोर हो जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं degeneration of muscles. Degeneration of muscles में क्या होता है, इसमें मसल्स जो है वीक हो जाती है, पेन होने लगता है, तो ये किसी कमी से होता है? विटामिन ई की कमी से होता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं deficiency of vitamin K.
विटामिन के की कमी से जो बीमारी होती है सब लोग जानते हैं, उसको हम बोलते हैं ब्लड क्लोट्स, रक्त का रक्त का थक्का बनना। ये क्वेश्चन पूछा जाता है आपके एग्जाम में। जैसे कि मेरे चोट लगी और वो ब्लड निकलता है, वो ब्लड कंट्रोल नहीं हो पा रहा है, वो रुक नहीं पा रहा है, हम दबा भी रहे हैं, पट्टी वहाँ पा रहा है, तो उसको हम बोलते हैं deficiency ऑफ विटामिन के, क्योंकि उसके ब्लड में थक्का नहीं बन पा रहा है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया हुआ है और बार बार पूछा जाता है। नेक्स्ट है आपके सामने deficiency of vitamin B. Vitamin B की कमी होती है आपके शरीर में तो कौन सी बीमारी होती है, इसको हम बोलते हैं बेरी बेरी डिजीज। अब बेरी बेरी होता है क्या, सब लोग बोलते हैं berry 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 berry. Berry berry का संबंध है इम्यूनिटी सिस्टम से। इम्यूनिटी सिस्टम जो है कमज़ोर हो जाता है। जब इम्यूनिटी सिस्टम कमज़ोर होता है तो बहुत सारी बीमारियां उस पर अटैक कर देती हैं, तो बेरी बेरी का अर्थ होता है। बेरी बेरी जो बीमारी है ये विटामिन बी कमी से होती है। और विटामिन बी कैसी विटामिन है, वो है वाटर सॉल्यूबल। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम बनता है। Next deficiency of vitamin C. Vitamin C की कमी से कौन सी बीमारी होती है, स्कर्वी। अब स्कर्वी क्या होता है, ये माउथ है, माउथ के अंदर जो मसूड़े हैं उसके वो सड़ जाना, बदबू आना, इसको हम बोलते हैं स्कर्वी डिजीज। नेक्स्ट डिस्कस करते हैं हम सोर्स, विटामिन और सोर्स। विटामिन जो है कहाँ से मिलती है, अगर हमारी बॉडी में कमी होती है तो सबसे पहले विटामिन ए अगर मिलता है वो है कैरेट, जिसको हम बोलते हैं गाजर, पंपकिन। विटामिन बी मिलता है nuts, banana, egg. Vitamin C मिलता है लेमन, टोमेटो। विटामिन डी मिलता है sunlight, fish, egg, milk. Vitamin E मिलता है corn, broccoli, seeds. Vitamin K मिलता है green leafy soybean. Next question बनता है आपके एग्जाम में कि विटामिन ए जो सबसे ज़्यादा किसमें मिलता है, गाजर। ये क्वेश्चन आपको नोट डाउन करना है। विटामिन सबसे ज़्यादा किसमें मिलता है, आंवला, नींबू। विटामिन सी से क्वेश्चन बनता है आपके एग्जाम में। विटामिन सबसे ज़्यादा किसमें मिलता है, सनलाइट। विटामिन डी से क्वेश्चन बनता है ज़्यादा। ये मैं इसको हाईलाइट कर रहा हूँ क्योंकि इनसे ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं। नेक्स्ट है vitamin K, green leafy soybean. ये सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए हुए हैं। ये सोर्स हैं, ये विटामिन है। नेक्स्ट हम बात करते हैं आपके सामने vitamin B complex. मैंने आपको बताया कि विटामिन बी जो है वो कॉम्प्लेक्स विटामिन है और इस बी के अंदर कई सारी विटामिन आती हैं, मैं उन पर डिस्कस करूंगा। विटामिन बी जो है वाटर सॉल्युबल विटामिन है। ये सारे क्वेश्चन मैं बार बार पर दोहराऊं, ये एक एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाला है। अब हम बात करते हैं कि इसको किस trick के माध्यम से जो vitamin B complex हैं वो आसानी से याद हो जाएं। ये मैंने trick बनाई है, इसको हम बोलते हैं था रा नी पे पे वा सा। था से होता है थायमिन, रा से होता है राइबोफ्लेविन, नी से होता है नियासिन, पे से होता है पेंटोथोनिक, पा से होता है पाराडॉक्सिन, वा से होता है बायोटिन, सा से होता है साइनोकोबालामिन। तो B one, B two, B three, B five, B six, B seven, B twelve, ये Vitamin B complex हैं। मैंने यहाँ पर बी जो नाइन है वो अलग से किया है, इसको हम बोलते हैं फॉलिक एसिड, क्योंकि ये trick बन नहीं पाती इसलिए मैंने उसको अलग कर दिया है। B one, B two, B three, B five, B six, B seven, B twelve, B nine, one two three four five six seven eight. Vitamin जो वी है इसके अंदर जो आती हैं वो कितनी विटामिन आती हैं? एट विटामिन आती हैं। One two three four five six seven eight, ये आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। आज का हमारा जो वीडियो था वो सारी Vitamins को मैंने कवर किया। अब मैं यहाँ पर डिस्कस करूंगा कि विटामिन जो बी और सी जो हमारा बचा है उनसे कौन-कौन सी बीमारी होती हैं। मैंने जैसे आपको बताया था विटामिन बी कमी से बेरी बेरी और विटामिन सी कमी से एस्कॉर्बिक। अब हम डिस्कस करने वाले हैं केमिकल नेम किसके, Vitamin B complex के। मैंने आपको फैट सोल्यूबल विटामिन थे ए, ए, डी, ई, के, मैंने इनके केमिकल नेम जो आपको बताए। अब मैं डिस्कस करने वाला हूँ Vitamin B complex के chemical name. Vitamin B one का नाम होता है थायामिन, जिसको हम बोलते हैं विटामिन बी का रासायनिक नाम क्या है, थायामिन। विटामिन बी टू का है राइबोफ्लेविन, बी थ्री का है निकोटिनिक या नियासिन, बी फाइव का है पेंटोथेनिक, बी सिक्स का है पायरिडॉक्सिन, बी सेवन का है बायोटिन, बी ट्वेल्व का है साइनोकोबालामिन। मैंने इसको आपको trick के माध्यम से ही बताया है और सिंपल भी बताया, तो आपको जैसा अच्छा लगे आप उस तरीके से याद कर सकते हैं। आज का हमारा जो Vitamins का जो टॉपिक था वो पूरा कंप्लीट हो चुका है। Thank you very much.